नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। पेंशन से जुड़ा हुआ एक और नया ताज़ा अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ आप सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था पेंशन धारकों के लिए लेकर हाजिर हो चुके हैं। पेंशन धारकों को बड़ी सौगात दी गई है। जी हां दोस्तों, राज्य सरकार ने की पेंशन बढ़ाने की घोषणा। अब सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था पेंशन धारकों को पहले दिए जाते थे दो हज़ार पाँच सौ रुपये पेंशन राशि हर महीने, लेकिन अब आपको हर महीने दिए जाएंगे दो हज़ार सात सौ पचास रुपये, यानी कि दो हज़ार पाँच सौ रुपये की जगह अब आपको मिलने वाले हैं दो हज़ार सात सौ रुपये। ये पेंशन राशि हर महीने लाभार्थियों बैंक खाते में समय समय से सरकार अब ट्रांसफर करने जा रही है। सभी को पेंशन बढ़ाकर मिलना किस तारीख से प्रारंभ सरकार कर रही है, तारीख भी आपको बता दी जाएगी। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। विधवा महिलाओं, तलाकशुदा महिलाओं, दिव्यांगजनों को सामाजिक सुरक्षा पेंशन दी जाती है। इसका उद्देश्य उनको आर्थिक सहायता देना है ताकि वे बिना किसी परेशानी के अपना जीवन यापन कर सके, साथ ही किसी पर आर्थिक रूप से निर्भर उनको ना रहना सके, यानी कि किसी और के ऊपर निर्भर ना हो सके। इसी कड़ी में सरकार की तरफ से बुजुर्गों, दिव्यांगजनों को, विधवा महिलाओं को और तलाकशुदा महिलाओं को दी जाने वाली पेंशन में बढ़ोतरी की गई है। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने वित्तीय वर्ष 2023-24 का बजट पेश किया है। अभी हाल ही में बजट पेश किया गया था। इसमें सामाजिक सुरक्षा पेंशन को मौजूदा दो हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह से बढ़ाकर दो हज़ार सात सौ पचास रुपये प्रति माह करने का ऐलान किया गया है। सामाजिक सुरक्षा पेंशन पर खट्टर ने कहा कि फिलहाल इसके अंतर्गत लगभग उनतीस दशमलव सात एक बुजुर्ग सम्मान भत्ता, विधवा पेंशन और divyangpension लाभार्थियों को दो हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह की पेंशन राशि लाभार्थियों के बैंक खाते में ये पेंशन राशि ट्रांसफर फिलहाल की जा रही है, ये लाभ उनको दिया जाता है। अब इस राशि को एक अप्रैल यानी कि देखिए एक अप्रैल 2023 से बढ़ाकर दो हज़ार सात सौ पचास रुपये प्रति माह किया जाएगा, यानी कि जो अब आपको पेंशन बढ़ाकर मिलने वाली है दो हज़ार सात सौ पचास रुपये, वह एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से आपके बैंक खाते में सरकार ट्रांसफर करने जा रही है और भविष्य में अब आपको दो हज़ार सात सौ पचास रुपये ही मिलने वाले हैं, यानी कि कब तक मिलेंगे, जब तक आगे और कोई बढ़ोतरी ना की जाए। तो आप देखिए एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से दो एक अप्रैल दो हज़ार तेईस से दो हज़ार सात सौ पचास रुपये ये पेंशन बढ़ोतरी आपके बैंक खाते में पहुंचने वाली है।
राज्य के मुख्यमंत्री द्वारा पेंशन बढ़ाई जाने की घोषणा की गई है। सभी पेंशन धारकों के लिए यह एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि बहुत समय से, लंबे समय से पेंशन धारक अपनी पेंशन का इंतजार कर रहे थे कि कब हमारी पेंशन बढ़ाई जाएगी, कब हमको पेंशन का लाभ बढ़ाकर दिया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर उनकी मनोकामना पूरी हो चुकी है। पहले इनको दो हज़ार पाँच सौ रुपये ये हर महीने पेंशन राशि दी जाती थी, लेकिन अब यहाँ पर दो हज़ार सात सौ पचास रुपये पेंशन बढ़ाकर कर दी गई है। ये हर महीने अब उनको एक अप्रैल से लाभ मिलना प्रारंभ हो रहा है। देखिए दोस्तों, यदि आप भी हरियाणा राज्य के अधीन आते हैं, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठावस्था, इनमें से किसी भी आप एक पेंशन का लाभ ले रहे हैं, आपकी पेंशन बनी हुई है, तो अब आपको भी एक अप्रैल 2023 से पेंशन का लाभ मिलना प्रारंभ हो रहा है। बढ़ाकर ये पेंशन राशि आपको भी दी जाएगी। यदि आप हरियाणा राज्य से अलावा किसी और अन्य राज्य के पेंशन धारक हैं, पेंशन से संबंधित या फिर किसी और अन्य योजना से संबंधित आपके मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। देखिए, यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।